Hello guys, welcome back to the channel. I hope you all are doing great. तो जैसा कि मैंने आपको सुबह बताया था कि शाम को जो है आपको करंट अफेयर्स पे वीडियो मिला करेगी, तो आज हम हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे, क्योंकि हमें लगता है कि इस बार जो टैट में आपसे करंट अफेयर्स पूछे जाएंगे वो मैक्सिमम क्वेश्चंस जो हैं वो HP से रिलेटेड ही रहेंगे, क्योंकि अभी अभी इलेक्शन भी हुए हैं, बहुत कुछ जो है वो ख़बरों में रहा, बहुत कुछ जो है वो ख़बरों में रह रहा है हिमाचल का। तो आज हम हिमाचल के करंट अफेयर्स जो है वो डिस्कस कर लेते हैं, ताकि आपके एग्ज़ाम में आपको कोई भी दिक्कत ना हो, जहाँ से भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाए आप इजीली उनका आंसर टिक कर सको। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। और आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि कंटेंट जो है यहाँ पर आपको इंग्लिश में मिलेगा, बाकी मैं आपको हिंदी में भी बता दिया करूँगी। ठीक है, तो घबराने वाली बात नहीं है, जो भी हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स हैं उनको हिंदी में भी क्वेश्चन जो है मैं आपको ट्रांसलेट करके बता दिया करूँगी। राइट, चलिए शुरू करते हैं। और फर्स्ट क्वेश्चन है, recently who has been appointed as new chief secretary of Himachal Pradesh. तो अभी हाल ही में न्यू चीफ सेक्रेटरी कौन बने हैं हिमाचल प्रदेश के, ये पूछा गया है आपसे। तो चीफ सेक्रेटरी जो बने हैं वो बने हैं प्रबोध सक्सेना। ऑप्शन बी इसमें आपका सही उत्तर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं बार बार कह रही हूँ कि एक छोटी सी कॉपी ले लीजिए, ठीक है, डायरी ले लीजिए, जो भी आपका मन है एक पेज ले लीजिए, जैसे भी आपको ठीक लग, ठीक लगता है, और उस पर जो है ये करंट अफेयर्स के क्वेश्चन लिख लीजिए साथ साथ में, क्योंकि जैसे ही एग्ज़ाम नज़दीक आएगा पहले दिन आप अपने नोट्स उठाकर पढ़ सकते हैं। ठीक है, उस टाइम आपको वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप अपने नोट्स जो है वो रिवाइज़ कर सकते हैं। इसलिए छोटा छोटा करके लिख लीजिए। जैसे मैं आपको बता देती हूँ कि कैसे लिखना है। यहाँ पर पूछा गया है chief secretary of Himachal Pradesh, तो आप डायरेक्ट लिखिए सी एस चीफ सेक्रेटरी, ठीक है, सी एस ऑफ HP, और आगे लिख दीजिए प्रबोध सक्सेना। इस तरह से आप शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। India US Joint Special Forces exercise dash was held at Special Forces Training School in Bakloh, Himachal Pradesh. तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि बकलोह जो है ना ये चंबा में है। ठीक है, ये जो स्थान है बकलोह कहाँ पर है, ये चंबा में पड़ता है। तो इंडिया और यूएसए के बीच में एक जॉइंट एक्सरसाइज हुई है, कहाँ पर हुई है ये, बकलोह में हुई है, चंबा में हुई है, इसलिए ये इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए क्योंकि हिमाचल प्रदेश में इसका आयोजन हुआ है। तो ये पूछा गया है कि कौन सी एक्सरसाइज है जो कि बकलोह में हुई है, तो ये हुई है आपकी Vajra Prahar. Option C is the right answer. Vajra Prahar जो एक्सरसाइज है ये किस किस के बीच में हुई है, भारत और यूएसए के बीच। ठीक है, याद रखना है, भारत और यूएस के बीच में हुई है। कहाँ पर हुई है, चंबा के बकलोह में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who is that recipient of the 2022 Dapar Rangam Dastan award, the highest civilian honour of Ladakh.
ये जो यहाँ पर अवार्ड का नाम दिया गया है डी पाल रंगम दस्तन अवार्ड, ये जो अवार्ड का नाम दिया गया है ये सर्वोच्च सम्मान है लद्दाख का, ठीक है। लद्दाख आपको पता है अभी हमारी यूनियन टेरिटरी है लद्दाख, वहाँ का सर्वोच्च सम्मान है ये। और 2022 में किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है दलाई लामा को। Option C is the right answer. इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि दलाई लामा आपको पता है अभी हिमाचल के धर्मशाला में रहते हैं, मैकलोडगंज में, इसलिए ये क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और एक छोटा सा क्वेश्चन जो कि आपने comment section में बताना है कि दलाई लामा जो है ये कब तिब्बत से भारत आए थे, कब इनको भारत ने शरण दी यहाँ पर, ठीक है। जल्दी से comment section में बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है क्योंकि दलाई लामा जो है वो सुर्खियों में है, इसलिए दलाई लामा से रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Recently who has been appointed as new Lokayukta of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh के जो नए लोकायुक्त हैं वो कौन बने हैं, किसको बनाया गया है नया लोकायुक्त? तो ये बने हैं आपके justice C B Barowalia. Option D is the right answer. कौन बने हैं? जस्टिस सी बी बरोवालिया, ठीक है। न्यायमूर्ति चंद्रभूषण बरोवालिया इनका पूरा नाम है। क्या बने हैं ये? लोकायुक्त बने हैं हिमाचल प्रदेश के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, total number of voters in world's highest polling station Tashigang. Tashigang कहाँ पर है ये सबको पता होना चाहिए। टशीगंग जो है ये लाहौल एंड स्पीति में है। क्यों इंपॉर्टेंट है टशीगंग हमारे लिए? क्योंकि ये हाईएस्ट पोलिंग स्टेशन है, ठीक है। और यहाँ पर जो है टोटल नंबर ऑफ वोटर्स जो है वो कितने हैं? तो टोटल नंबर ऑफ वोटर्स हैं 52। Option B is the right answer, right. याद रखना है आपने, जिसमें कि 22 आपकी वीमेन है और 30 जो है वो आपके मेन है, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Recently who has been elected as speaker of Himachal Pradesh Vidhan Sabha. Himachal Pradesh जो विधानसभा है उसके अध्यक्ष कौन बने हैं ये पूछा गया है। अभी जो चुनाव हुए हैं, अभी आपको पता है हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की सरकार है, तो पता होना चाहिए कि स्पीकर जो है हिमाचल प्रदेश के वो अभी कौन बने हैं। तो अभी के जो स्पीकर हैं वो बने हैं Kuldeep Pathania. Option C is the right answer. Got it. Next question देखिए। Recently Sunni hydro electric project has been approved, its total capacity is. कहा गया है कि अभी हाल ही में जो सुन्नी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है उसका, उसको अप्रूवल दिया गया है और इसकी जो टोटल कैपेसिटी है वो कितनी है। सबसे पहले आपको मैं बता देती हूँ कि सुन्नी जो है ये आपके शिमला डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ठीक है। कहाँ पर पड़ता है? शिमला डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। ये जो है एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट यहाँ पर बन रहा है, इसकी जो टोटल कैपेसिटी है वो है 382 megawatt. Option B is the right answer, right. Capacity आपसे पूछी जा सकती है। अब आपने क्या करना है, देखो मैंने आपको बता दिया सुन्नी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के बारे में। अब आपका होमवर्क है कि जितने भी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट हैं हिमाचल में उनको आप एक बार पढ़ के जाइए, ठीक है। जो भी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है उनको, उनकी कैपेसिटी कितनी है ये भी पढ़ के जाना है, क्योंकि उसमें से क्वेश्चन बनता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Recently who has been appointed as principal secretary of Himachal Pradesh.
Himachal chief minister, Himachal के जो सीएम है, जो सुखविंदर सिंह सुक्खू जी हैं, उनके जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी है वो किसे अपॉइंट किया गया है? ठीक है, उनका जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी है वो बने हैं Bharat Khera. Option A is the right answer. कौन बने हैं? भारत खेरा, याद रखना है आपने ये नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at which place in Himachal Pradesh the district level the district level Makar Sankranti fair is celebrated in the month of January? कौन से स्थान पर हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल जो मकर संक्रांति है वो मनाई जाती है? आपको पता है मकर संक्रांति कब मनाई जाती है? जनवरी में मनाई जाती है। ठीक है, कहाँ पर मनाई जाए मनाई गई है ये डिस्ट्रिक्ट लेवल की? तो ये इस बार मनाई गई है तत्तापानी में। ठीक है, तत्तापानी में जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल मकर संक्रांति जो मेला है वो आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is Him Era which is recently in news? Him Era क्या है जो कि अभी खबरों में रहा है? तो ये क्या है? ये मार्केट फॉर्म है, एक मार्केट फॉर्म है हिम एरा। ठीक है, जो मार्केट फॉर्म है हिम एरा ये किसके द्वारा चलाया जाता है? सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के द्वारा जो है ये चलाया जा रहा है। Selling local rural and homemade products, जो लोकल रूरल और जो होममेड प्रोडक्ट्स हैं उनको के लिए जो है ये चलाया जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, at present who is the parliamentary affair minister of Himachal Pradesh? वर्तमान में पार्लियामेंट्री पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर कौन है हिमाचल प्रदेश के? तो वो है आपके Harshvardhan Chauhan. Option D is the right answer. ठीक है, कौन से मिनिस्टर है ये? पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर, याद रखना है, हर्षवर्धन चौहान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Himachal Pradesh government aims to become first green energy state by. Most most important question है, स्टार मार्क कर लीजिए इसको, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में। ठीक है, बहुत ज़्यादा संभावना है इसकी। अभी आपको पता है कि इंडिया जो है वो ग्रीन एनर्जी पे ज़्यादा फोकस कर रहा है। हिमाचल ने भी हिमाचल ने भी ग्रीन एनर्जी के लिए कुछ कदम उठाए हैं और 2025 जो है वो लक्ष्य रखा गया है हिमाचल प्रदेश को फर्स्ट ग्रीन एनर्जी स्टेट बनाया जाएगा। ठीक है, कब तक का लक्ष्य रखा गया है? 2025 तक का। Option C is the right answer. Next question है, where was the fifty third statehood day of Himachal Pradesh organised recently? Statehood day आपको पता है कब मनाया जाता है? जाता है फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल को। ठीक है, पंद्रह अप्रैल को मनाया जाता है आपका स्टेटहुड डे। तो ये इस बार जो है फिफ्टी थ्री नंबर का स्टेटहुड डे है और कहाँ पर इसको ऑर्गेनाइज किया गया है इस बार? तो ये ऑर्गेनाइज किया गया है हमीरपुर में। Option C is the right answer. Next question है आपका, Nek Ram Sharma, a farmer of Himachal Pradesh, has been conferred with the prestigious Padma Shri award, belongs to which district? Most important question है, इसको भी स्टार मार्क कर लीजिए, पूछा जा सकता है। नेक राम शर्मा जो है हाल ही में सुर्खियों में बने हैं। क्यों बने हैं? क्योंकि इनको जो है वो पद्मश्री अवार्ड दिया गया है। ठीक है, किसके द्वारा ये अवार्ड दिए जाते हैं? राष्ट्रपति के द्वारा जो है ये अवार्ड दिए जाते हैं। तो इनको मिला है पद्मश्री अवार्ड। क्यों दिया गया है इनको? क्योंकि इन्होंने जो है वो एग्रीकल्चर के सेक्टर में जो है वो काफ़ी ज़्यादा काम किया है, ठीक है, सराहनीय काम किया है, इसके लिए इनको पद्मश्री अवार्ड दिया गया है। कहाँ से संबंध रखते हैं नेकराम शर्मा? तो ये आपके मंडी डिस्ट्रिक्ट से संबंध रखते हैं। ऑप्शन डी इसमें सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has been recently conferred with Rashtrapati police medal. राष्ट्रपति जो पुलिस मेडल है वो इस बार किसे दिया गया है? तो वो दिया गया है both A and B, Satwant Atwal Trivedi और अनुज तोमर को, ठीक है। किस किस को मिला है? दो लोगों को मिला है, सतवंत अतवल त्रिवेदी और Anuj Tomar. Option A and B is right answer. Next question है, under the Mukhyamantri Swavlamban Yojana how much percent investment subsidy has been given for women beneficiaries and differently abled applicants. तो यहाँ पर क्या पूछा गया है, एक योजना है, एक योजना है हिमाचल प्रदेश सरकार की जिसका नाम है मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना। क्या नाम है? मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना। ये जो योजना है इसके तहत सब्सिडी दी जाती है, किसी को अपना काम शुरू करना है उसके लिए इसके तहत जो है वो सब्सिडी दी जाएगी। तो यहाँ पर पूछा गया है कि कितनी जो सब्सिडी है वो विमेन को मिलती है और जो कितनी जो सब्सिडी है वो विमेन और डिफरेंटली जो एबल्ड पर्सनस हैं उनके लिए दी जाती है। तो उनके लिए दी जाती है थर्टी फाइव परसेंट सब्सिडी, ठीक है। थर्टी फाइव परसेंट सब्सिडी किसको दी जाती है? जो विमेन हैं और जो डिफरेंटली एबल्ड जो एप्लीकेंट्स हैं उनके, उनको जो है थर्टी फाइव परसेंट सब्सिडी यहाँ पर दी जाती है, राइट। ध्यान रखना है आपने, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, what is the objective of the Parvatmala scheme announced recently. तो ये भी स्कीम है एक चलाई हुई, पर्वतमाला स्कीम। आपने याद रखना है कौन सी स्कीम है, पर्वतमाला। किस लिए ये चलाई जा रही है? तो ये चलाई जा रही है ट्रांसपोर्टेशन इन हिल्स के लिए, ठीक है। हिल्स में आपके ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा को पहुंचाने के लिए जो है ये पर्वतमाला स्कीम जो है वो चलाई गई है, ठीक है, ताकि पर्वतों तक जो है वो आपकी पहुंच आसान हो सके। इसके तहत क्या किया जाएगा? इसके तहत जो आपके रोपवे बनाए जाते हैं वो इसके तहत बनाए जाएंगे, ठीक है। केबल कार आपने सुना होगा, इस तरह की चीज़ें जो हैं इसमें की जाएंगी ताकि पहाड़ों तक जो आपकी पहुंच है उसको आसान बनाया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how much budget has been allocated for the Bhanupalli Bilaspur railway line. आपको पता है भानुपल्ली बिलासपुर रेलवे लाइन जो है चर्चा में है, ठीक है, और इसके लिए जो है कितने बजट की घोषणा की गई है? तो एक हज़ार करोड़ का जो बजट है वो इसके लिए एलोकेट किया गया है। किसके लिए? भानुपल्ली बिलासपुर रेलवे लाइन, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which form of dance was performed in G twenty summit. आपको पता है इस बार हमने डिस्कस भी किया है ये क्वेश्चन दो तीन बार कि इस बार जो जी ट्वेंटी समिट है उसका जो होस्ट है वो कौन है, वो है इंडिया। ठीक है, 2023 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कौन कर रहा है, भारत कर रहा है। तो जी ट्वेंटी जो समिट धर्मशाला में हुई, आपको पता है कि देश के अलग-अलग कोनों में जो है वो जी ट्वेंटी समिट हो रही हैं। हिमाचल के धर्मशाला में भी आयोजित की गई है। तो यहाँ पर जो डांस है जो परफॉर्म किया गया था डांस, वो कौन सा डांस यहाँ पर परफॉर्म किया गया था, तो यहाँ पर सिरमौरी डांस जो है वो परफॉर्म किया गया था। ठीक है, option B is the right answer. Next question है, hydrogen gas stations will be established at which of the following railway station. Hydrogen gas stations जो है वो कहाँ पर एस्टेब्लिश किए जाएँगे, कौन से रेलवे स्टेशन पर? तो ये है आपका ऑल ऑफ दीज, इसमें शिमला, बरोग, कालका, सभी के सभी स्टेशंस जो हैं वो हाइड्रो, हाइड्रोजन गैस स्टेशंस जो है वो यहाँ पर एस्टेब्लिश्ड किए जाएँगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन रहने वाला है। बाकी के जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं वो हम कल डिस्कस करेंगे। कल शाम को आपको फिर से करंट अफेयर्स पे वीडियो मिलेगी, हिमाचल की करंट अफेयर्स, उसमें हम डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, Justice Sanjay Karol recently appointed as जज of Supreme Court belongs to which district of Himachal Pradesh. Justice Sanjay Karol हैं, ठीक है, ये हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में जज नियुक्त हुए हैं, तो ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट से संबंध रखते हैं हिमाचल प्रदेश की? तो ये हैं कांगड़ा से। ऑप्शन बी इसमें आपका सही उत्तर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी स्टार मार्क कर लीजिए। कौन है? संजय करोल हैं, सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट में जज नियुक्त हुए हैं, ये हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा से संबंध रखते हैं, राइट। तो ये थी आज की छोटी सी वीडियो, आई होप आपको पसंद आई होगी। और नोट कर लीजिएगा क्वेश्चंस, काफ़ी ज़्यादा काम आएँगे आपके एग्जाम में, बहुत हेल्प करने वाले हैं आपकी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।